इस tutorial में हमें ये सम सॉल्व करना है जो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला पार्ट ये कहता है a traffic signal board indicating school ahead. तो एक ट्रैफिक सिग्नल बोर्ड है जिसके ऊपर स्कूल अहेड लिखा हुआ है, is an equilateral triangle. तो आपने सड़कों पे देखा होगा इस तरह से साइन बोर्ड लगे होते हैं, तो ये ट्रायंगुलर शेप में equilateral triangle with side A. तो ये एक साइन बोर्ड ट्रायंगुलर शेप में है जिसकी तीनों साइड्स आपस में बराबर हैं और हर एक साइड को उसने कितना बोल दिया है, A. Find the area of the signal board. तो इस सिग्नल बोर्ड का एरिया फाइंड आउट करना है यूजिंग Heron's Formula. तो पहला पार्ट तो यही है, तो सबसे पहले तो हम इसी को सॉल्व करते हैं। देखो Heron's Formula ये होता है S into S minus A into S minus B into S minus C का स्क्वायर रूट, और एस क्या होता है, सेमी पेरीमीटर, राइट, यानी कि पेरीमीटर का हाफ, तीनों साइड्स का सम डिवाइडेड बाय टू, और यहाँ तीनों साइड्स बराबर हैं, ठीक है। तो पहली चीज़ इसमें पेरीमीटर क्या होगा मेरा, पेरीमीटर मेरा हो जाएगा A plus A plus A, क्योंकि तीनों साइड्स बराबर हैं, ए गिवन है तो यानी कि पेरीमीटर हो गया थ्री ए। अगर ये थ्री ए हो गया तो एस कितना हो जाएगा, एस होता है P by two, semi perimeter यानी कि पेरीमीटर का हाफ, तो वो हो जाएगा three A divided by two, ये हो गया मेरा एस। अब Heron's Formula के अकॉर्डिंगली एरिया इतना होता है, तो ये मैं एरिया यहाँ लिख लेता हूँ एक बार। अब एस कितना है, एस है थ्री ए बाय टू, ठीक है। तो अब यहाँ पे भी आएगा three A divided by two minus, पहली साइड ए है, दूसरी साइड भी ए है और तीसरी साइड भी ए है, यानी कि बी की वैल्यू भी ए और सी की वैल्यू भी ए, ठीक है। तीनों साइड्स बराबर हैं ए ए ए, तो यानी कि ये भी यही चीज़ हो गई three A divided by two minus A into three A divided by two minus A, और इसका मुझे स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक है। तो ये कितना हो गया मेरे पास, इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ, three A divided by two, इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो ये मेरे पास आ जाएगा ए बाय टू। इसको जब सॉल्व करोगे इस पर्टिकुलर टर्म का एलसीएम होगा टू, और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो three A minus two A, A by two आ जाएगा। ये आप खुद सॉल्व करके देखना ये ऐसा कैसे आया। सिमिलरली ये भी ए बाई टू हो गया और फिर ये भी ए बाई टू ही हो जाएगा, ठीक है। तो ये इतना हो गया। अब यहाँ पे हम पेयर बना के देख लेते हैं, तो इसको मैं लिख सकता हूँ थ्री ए इंटू ए, ठीक है, ये ए इंटू ए हो गया, और फिर से ये ए इंटू ए हो गया ऊपर, और नीचे ये हो गया two into two into two into two, two into two, two into two, चार बार टू आ गया, चार बार ए आ गया, ये एक पेयर बन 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 गया। इसका स्क्वायर रूट जब मैं निकालूंगा तो आंसर क्या आएगा, यहाँ से एक ए, यहाँ से एक ए, तो दो ए बाहर आ गए, ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय एक टू यहाँ से आया, एक टू यहाँ से, तो टू इंटू टू फोर बाहर आ गया और अंदर क्या बच गया, स्क्वायर रूट थ्री। तो ये मेरा एरिया हो गया। तो ये पहला आंसर है कि अगर मुझे एक Equilateral Triangle जिसकी साइड की लेंथ ए है, तीनों साइड्स की लेंथ ए है, उसका एरिया अगर मैं Heron's Formula यूज़ करके निकालूं तो वो इतना होता है। अब हम इसके सेकंड पार्ट पे चलते हैं। अब सेकंड पार्ट में वो कहता है कि if the perimeter is 180 centimetres, इसी ट्रायंगल का पेरीमीटर जो है वो हमें कितना गिवन है, 180 centimetres. What will be the area of the signal board. तो कहता है अब बताओ कि इसका एरिया क्या होगा। देखो एरिया तो हमने ऑलरेडी निकाल रखा है कि अगर तीनों साइड्स बराबर हों तो एरिया होता है a square by four into square root three. तो इसका मतलब ये है कि हमें ए की वैल्यू निकालनी है, तो ए की वैल्यू निकल आएगी। पेरीमीटर 180 सेंटीमीटर है और पेरीमीटर तीनों साइड्स का सम होता है, तो यानी कि A plus A plus A is equal to 180। Units को मैं छोड़ देता हूँ, तो इसका मतलब क्या हो गया, three A is equal to one hundred and eighty. तो यहाँ से ए कितना आ गया, 180 by three which is equal to 60 centimetres. तो इसकी तीनों साइड 60 सेंटीमीटर्स ईच हैं। ठीक है, अब एरिया निकाल लो। अब एरिया क्या था, एरिया हमने अभी अभी निकाला कि एरिया होगा इसका a square by four into square root three, a square by four into square root three. तो ये कितना आ जाएगा, 60 का square divided by four into square root three, और इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा 900 square root three centimetre square is the answer. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.